नर्मदेहर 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 तो आज मीरा तीसरा दिन और यात्रा मेरी प्रारम हो गई है थुड़ा अरहम करने के बाद मैं लग रहा है कि अभी बैठर है, थोड़ा सो कोलड है पर ठीक है। इस एक्ज़र्शन के वज़े से तोड़ा था। औरुखने का भी फायदा हुआ। चोटे आश्रम में यह आनंद है, कि आप आराम से कईसे महाराज के साथ में बात करे वक्त बिता सकते हो। बड़े आश्रुम में भीड़े जादा होती है भीड़े जादा होती है तो वारत अलाप और चर्चाएं कम होती है तो यात्रा आगे बढ़ाते हुए नर्मदेगर नर्मदेगर तो यहां पर स्कूल और बच्चे सुबह में वक्त बिताते हुए तो इसुबह के बजे यह आठबच कर दसमिये का और मैंने मेरा आज का तीसरा दिन परिकर्मा शुरू कर दिये अब यह भी एक च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यह इक पढ़र है निर्मदे रहा है बलो बलो रहा है तो पिछे गाओंवालों के साथ में चर्चा हो रहे थे और गाओंवाले बोल रहे थे कि हम किसी तरह का भेदबाउ नहीं करते हैं कोई एक में वह इस्टर या ऑटरा कर रहा हूँ आ भॉस्त रहा है वह सभी के लिए इतन ही प्रसंद्रे तर नर्मदे हरण फ़र साथ में भोपाल चोधरी है और सब्सक्राइब कमंडल और जोति लेकर नीच लाता तो तो मेरे लिए अभी कमंडले काई और तुले नहीं है प वहां नर्मादेर नर्मादेर वह सब लोग आगे इसमें तो आरे तुम भी आगे देखो इधर देखो इधर आगे पनादी दर आगे दर मत अब देखो जा रहे हो गवी दानी सुनाई तुम लोगों ने मुझे इंगले शिंदी जब पढ़ रहे हो पर एक कविता भी नी सुनाई मुझे हम बड़े मोटे ते मम्मी मारती थी हम रो देते पापा आते थे चोक्लेट लाते थे हम खाते थे मम्मी चीटती थी हम चीडाते थे अरे बाबाबाबा ताले बजाओ सुम लोग बाद बढ़िया है । तो अगरा उसमें बेबी शोरा सोते सोते भूख लगी खालो पेड़ा भूंपली भूंपली मेदा माने उन्हेर हमारा मामा लोग ताली हो जाओ सो लोग बाड़ी आप नर्मदे हर और यह मैं नर्मद आश्रम के उपर आगिया हूँ यह नर्मद आश्रम और यहां का रिव नर्मद आश्रम में यहां पर गुरूपने की विवस्था भी है यहां पर मंदिर है और आज में भोजन ही लेने वाला हूँ यहाँ पे नर्मद आश्रम में नर्मद हर नर्मद हर यह अपने मन से यहाँ पे सेवा करने आ जाते हैं और सभी के लिए प्रशाद त्यार कर रहे हैं यहाँ के रस्वई नर्मद हर तो यहाँ का आश्रम अगर आपको यहाँ पे वक्त बिताना हो सुबह में रात में तो बिता सकते हैं आगे की यात्रा भोजंग करने के बाद नर्मदेहर भोजंग करने के बाद में तो अपयर की बज़े हैं दो और यात्रा आगे की और बढ़ाते हुए और महराजी के आशिरवाद लेते हुए चलते हैं महराजी प्रणाम धन्यवाद तो यह महाराज हैं जो यहां पर आश्रम की देखबाल कर रहे हैं इनकी कृपा से हम यहां रुके धन्यवाद महाराज जो उच्छे लिए यात्रा को आगे बढ़ाते हुए आज की यात्रा में मैं गाओं के बीच में से निकल रहा था और कुछ जिगह पर सड़के थी सिंगल रोड थी और कुछ जिगह पर इस तरह से खेतों के बीच में से जाने को मिला तो लोगों के खेतों के बीच में से सबसे मिल को मिला तो लोगों के खेतों के बीच में से सबस तो देखिए यह इतना वजन लेके चल रहे हैं तो बस बक्ती में शक्ती है अब करते रहे हैं चलते रहे हैं और इक खेतों के बीच में रस्तव से आते हुए मैं पहुंच गया है समाधी बजराओ पिशा और यह रोड़ा है यहां पर आपको कुछ नर्मदा जनरल सोर और यहां पर कुछ सेवा मिल जाएगी तो चलिए आज सम में तोड़ा राम किया जाए यह नर्मदेश्वर महाकाल बाजराओ पेश्वा समाधी स्थल के पास में ग्राम रावडी रिखड़े मेरा आज का तीसरा दिन और शाम का वक्त मैं यहीं व्यतित करने वाला हूँ इसी आश्रम में और देखिए में खेतों से निकल के आएंगे में प्रोड पी आश्रम में इसके बाद में एक और आश्रम में आप वहां भी जा सकते हो उसके बाद तीन किलो मिटर पे बड़ा आश्रम है और कल आप बहुत इंपोर्ड़ेंट चीज दिखाँगा बाजी बाजी राओ पेशेवर की यहां मुझी कुछ भी हुई थी जो रस्त में वो भी आएगा वो भी हम पवर करेंगे यह देखिए सब लोग आते आरती मारती कर रहे हैं और कल मैं आपको सब कमार लोगों से बिलाओंगा क्या क्या है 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 जो कि यह देखिए नर्मद हर तो ही रात्री का वक्त हो गया है और सब लोगों ने भोजन ले लिया है इस तर से आश्रम है और हम लोग रोड के बाहर इसी आश्रम के बाहर उपकान के बास बैठे है तो जोड़ देर में सब सो जाएंगे और नए दिन नई सुबह नए वीडियो नए वीडियो तो बते हैं